दोस्तों, अगर आप अदरक का सेवन भर भर के करते हैं, चाय में डालकर खाते हैं या फिर आप सब्जियों में ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तो सावधान हो जाइए। आज मैं आपको बताने वाला हूं किन छह तरह के लोगों को अदरक बिल्कुल नहीं खाने चाहिए। तो वीडियो को ध्यान से अंत तक देखिएगा, बहुत छोटा होने वाला वीडियो। तो सबसे पहला, जिनका वेट बहुत कम है और जो लोग अपना वेट बढ़ाना चाहते हैं, मसल बढ़ाना चाहते हैं, उनको अदरक नहीं खानी चाहिए और न ही अदरक वाली चाय पीनी चाहिए। इसके अलावा जो लोग मोटे हैं और पतला होना चाहते हैं वो अदरक खा सकते हैं। जिनको हीमोफीलिया है, यानी कहीं भी ब्लड का फ्लो ऐसे ही होने लगता है, वे लोग भी अदरक को ना खाएं। प्रेगनेंसी टाइम में भी अदरक का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है और प्रेगनेंसी टाइम में गर्म चीजों का सेवन नहीं करते हैं। इसके अलावा जो लोग हाई बीपी की रेगुलर मेडिसिन ले रहे हैं उनको भी अदरक नहीं खानी चाहिए और अगर खाना चाहते हैं तो सावधानी पूर्वक खाना चाहिए। कहने का मतलब यह है, अगर आप हाई बीपी का दवाई खा रहे हैं तो वो क्या काम करती है, जो दवाई होती है वो हमारे खून को पतला करती है और जो अदरक है यह भी हमारे खून को पतला करने का काम करती है। तो आप दवाई भी खाएंगे और अदरक भी खाएंगे तो डबल डोज हो जाएगा। तो आप क्या करें, दवाई के साथ साथ अदरक का खुराक थोड़ी थोड़ी मात्रा में शुरू करें, ज्यादा मात्रा में ना लें और धीरे धीरे दवाई की मात्रा कम करते रहें। अदरक नेचुरल ब्लड थिनर होता है, इसलिए बीपी वाले इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी थोड़ी मात्रा में करें और दवाई का सेवन भी धीरे धीरे कम करते रहें। इसके अलावा पित्त की पथरी होने पर अदरक का सेवन खतरनाक हो सकता है। दरअसल अदरक के सेवन से शरीर में बाइल जूस यानी पाचक रस ज्यादा मात्रा में बनना शुरू हो जाता है। पित्त की पथरी होने पर यह ज्यादा बाइल जूस का निर्माण खतरनाक हो सकता है, इसलिए ऐसी स्थिति में अदरक का सेवन ना करें। इसके अलावा खाली पेट अदरक की चाय उन लोगों को बिल्कुल भी नहीं पीनी चाहिए जिनको एसिडिटी की समस्या रहती हो, जिनकी भी स्किन में इंफेक्शन होता हो, रेडनेस होता हो, उनको भी अदरक नहीं लेनी। इसके अलावा जो लोग मोटे हैं उनको अदरक जरूर खाना चाहिए। यह शरीर को पतला करती है, ये मेटाबॉलिज्म को बढ़ाती है। जिनके शरीर में खून के थक्के जमते हैं उनको भी अदरक जरूर खाना चाहिए। यानी ब्लॉकेज की समस्या है तो आपको खाना चाहिए, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ तो आपको खाना चाहिए। अगर आपको ज्वाइंट पेन की समस्या है, जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द है, कमर में दर्द है, कलाइयों में दर्द है, शरीर के किसी भी जोड़ में दर्द है, शरीर में कहीं भी दर्द है, तो अदरक उनको जरूर खाना चाहिए। तो दोस्तों, आज हमने जाना अदरक किन लोगों को नहीं खाना और किन लोगों के लिए फायदेमंद है। आई होप आपको ये जानकारी फायदेमंद लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और अब तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज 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 दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि जब भी मैं इस तरह का वीडियो डालूं आपको सबसे पहले मिले। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।